हिंद वंदे मातरम साथियों, this is BK Mishra and you watching BK twenty four S Mishra. मित्रों, ये मैथ का सेट नंबर हमारा ये Bihar Board class 10 के एग्जाम को देखते हुए 2022 के लिए ये मॉडल सेट नंबर 3 होगा हमारा, क्योंकि इससे पहले ऑलरेडी मॉडल सेट 3 हमने 2 क्लियर कर दिया है, जिसमें टोटल 100 क्वेश्चन ही देंगे। अब रही बात कि बोर्ड का कुछ निर्देश जो दिया है, चलिए आपके सामने यहाँ पे कुछ क्लियर करना चाहते हैं। बोर्ड का निर्देश है और बोर्ड क्या निर्देश देना चाहता है जरा ध्यान दीजिएगा, और इस निर्देश को आपको भूलना नहीं है, क्योंकि यही रात आखिरी और यही रात अंतिम, यही रात भारी होने वाली है। तो अब देखना यह है कि आप भारी हो रहे हैं एग्जाम पे या एग्जाम आप पे भारी होगा, समझे ना। पहले दिन ही मैथ है तो इसके लिए बिल्कुल चुकना और थकना नहीं है, बिल्कुल सच और करेक्ट मारना है। तो देखिए 100 क्वेश्चन देंगे, इसमें 50 प्रश्न आपको ये हमारे सीट में मारना है, क्योंकि इसके लिए मात्र 50 नंबर, कसम खा के जाना कि आपको क्या क्वेश्चन करना है, पचास पचास क्वेश्चन वही करना है। इस पर डीप में मैंने वीडियो बना दिया है, नहीं देखे तो जाइए देखिए कौन से पेपर को कैसे करना है, कितना सब्जेक्टिव करे, कितना ऑब्जेक्टिव करे, कौन से क्वेश्चन को छोड़ना है, कौन से क्वेश्चन को पिकअप करना है, ए टू जेड सभी एक वीडियो में मैंने विस्तार पूर्वक एनालाइज करके बताया है। नहीं देखे हैं तो जाइए देखिए, आपको ब्राउज फीचर में भी आ चुका होगा वीडियो, जरा ध्यान दीजिएगा। टाइटल होगा उसका कि अब कोई फेल नहीं होगा एग्जाम में, ब्रह्मा विष्णु महेश भी तुम्हें फेल नहीं कर पाएंगे अगर मेरा टेक्निक अपना लो तो। तो चलिए, और साथ ही कहना ये चाहते हैं प्यारों कि अगर चैनल पर मुझे बिल्कुल पहली बार देख रहे हो, इससे पहले ना देखे हो, ना जाने हो, ना सुने हो, समझे हो, तो बिल्कुल सोचो मत, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल सही और करेक्ट जगह पे हो। तो चलिए, पहला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो ये है। पहला क्वेश्चन हमसे क्या बोला है जरा ध्यान दीजिएगा। निम्नलिखित द्विघात बहुपद में एक शून्यक अगर 4 है और दूसरा माइनस पाँच है तो वो कौन सा होगा द्विघात समीकरण बताना है। इस पे मेरा पूरा का पूरा बहुत विधि विधिवत मैंने बताया है कि वैसे देख ले, वैसे जोड़ दे तो 4 और गुणा कर दे तो 5 आ जाना चाहिए, तो ऐसा संख्या कितना है, तो बिल्कुल सही है, डी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा होगा, 2। यदि बहुपद ये दिया है <clears throat> का योग एक सिक्स है और के का मान हमें ज्ञात करना है, same to same B square minus four A C वाला माइनस का B plus minus under the root B square minus four A C वाला फार्मूला पे जब आप निकालोगे तो इसका राइट आंसर जो बनेगा वो बिल्कुल सही है, 6 ही आएगा। कितना आएगा, डी का मान 6 ही आएगा, ध्यान दीजिएगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 3 में भी हम इसे क्या बोला है, के का मान निकलना है। ये समीकरण 1, ये समीकरण 2 है हमारे पास, समीकरण 1 और 2 है, प्रतिस्थापन विलोपन वज्र, जो भी विधि आपको अच्छा लगे उसी विधि से इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका आंसर 2 निकल के आएगा। तीसरा क्वेश्चन ये हमारे पास कि शून्यक अगर 4 7 है तो द्विघात बहुपदों की संख्या क्या होगी। शून्यक 4 और 7 दो गो है तो इस द्विघात बहुपद की संख्या कितनी हो सकती है, कितनी संख्या हो, कितनी हो सकती है द्विघात बहुपद, इसी का करेक्ट जवाब आपको करना है। और चलिए बिल्कुल सटीक जवाब है अनगिनत हो सकता है, एक की बात नहीं, अनगिनत हो सकते हैं द्विघात बहुपद। पांचवा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस समीकरण का मूल 2 होगा, किसको सॉल्व करेंगे तो इसको शून्य दो निकलेगा। तो ऐसे ही सल्व जब इसको करेंगे, बिल्कुल आपको तो द्विघात सूत्र में पीएचडी कर चुके हैं, तो आंसर हमारा कौन बनेगा, ये बनेगा। छः दूना बारह जोड़ दे तो जोड़ दे तो माइनस सात और गुणा कर दे तो बारह, ऐसा संख्या हमको दो चाहिए, तो ऐसा कौन संख्या है बता देना है। बिल्कुल छः दूना कितना होता है, बारह, सॉरी छः एक सात होता है। हाँ जी बिल्कुल वही है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। या B square minus four A C P भी बना सकते हैं। ये क्वेश्चन दो चर वाले रैखिक समीकरणों के आलेख प्रतिच्छेद हो तो क्या कौन सा हल होगा, प्रतिच्छेदी में कौन सा हल होता है बाबू बता दीजिएगा। तो इसको क्या बोलते हैं, बिल्कुल इसमें पीएचडी कर चुके हैं, सिर्फ एक हल होता है प्रतिच्छेदी में। आप चलिए सातवां क्वेश्चन भी हमारे सामने आ चुका है आपके स्क्रीन पे, ये रहेगा, देख लीजिए। सातवां क्वेश्चन हमारे सामने ये है, समानांतर श्रेणी के सर्वांतर दो है और एनवा पद मतलब ए सत्रह माइनस ए तेरह बराबर क्या होगा। अगर इसका सर्वांतर डी का मान कितना है, दो है, तो इस पर तो डी का मान रख देना है बस। आपको क्या कर देना है, ये सत्रह का मान क्या होता है, ए प्लस सोलह डी होता है, और तेरह का मान क्या होता है, ए प्लस में कितना बारह डी, समझे। इसी फॉर्मेट पे डी का मान रखिएगा, ए का मान ऑटोमेटिक चला आएगा। उसके बाद ए एन निकाल लीजिएगा, एनवा पद निकाल देना है, इसमें से कंफर्म और करेक्ट आप कर सकते हैं। जब इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर हमारा कौन निकलेगा, माइनस का आठ। समीकरण ये दिया हुआ है तो समान सी बराबर क्या होता है, इस पे तो कल भी ये क्वेश्चन रिपीटेड है तो रट्टा मार के ही जाना है। जब रिपीट क्वेश्चन कर रहा है तो पूछ सकता है बी स्क्वायर माई बट्टा में क्या होता है, फोर बी होता है। चलिए समानांतर श्रेणी में अगर ये दिया बारहवां पद निकालने आता है ना, बिल्कुल निकाल सकते हैं। बारहवां पद बोला है ए और डी, डी का मान कितना है तीन है, ए का मान पाँच है और एन का मान बारह है, तो ए एन हमें निकालना है। और जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, बिल्कुल सही है, अड़तीस आएगा हमारा। वाई एक्स का समीकरण कल का रिपीटेड क्वेश्चन है, जरा ध्यान दीजिएगा, गौर फरमाइएगा, बिल्कुल सही है, एक समानांतर जीरो होता है। अब ए बिंदु बी बिंदु सी बिंदु हमारा दिया हुआ है, ए बिंदु बी बिंदु सी बिंदु दिया है, तो ये त्रिभुज का फॉर्मूला आपको मालूम होगा कौन सा होता है बाबू, तो एक्स वन के साथ Y two minus Y three. और देखो जरा कौन सा ऑप्शन नंबर वन को देखो, किसी और को देखने की जरूरत ना पड़ेगी और यही हमारा सही भी हो जाएगा। फोर टेन थीटा बराबर फोर, तो थीटा का मान क्या होता है, फोर बटा फोर वन, तो थीटा का मान कितना पैंतालीस, एक ना होता है। चलिए कॉसेक सत्रह बटा आठ, बाबू ये निकालने आता है ना, कॉसेक बराबर क्या होता है, कर्ण बटा में लंब होता है, कर्ण बटा में लंब होता है, आधार बिल्कुल निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं ना। सत्रह के स्क्वायर माइनस चौंसठ कर दीजिएगा, जो आएगा वही आपका आधार आएगा। और टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा में आधार होता है, जो कि हमारा आंसर बनेगा वो आपका ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा क्योंकि पंद्रह निकलेगा।
अब देखो क्वेश्चन नंबर बड़ी सुंदर है, एक घड़ी मिनट के सुई में साठ मिनट में, में कितना डिग्री का कोण बनाएगा? साठ मिनट में क्या डिग्री का? तो बाबू रे ये घड़ी है और साठ मिनट में पूरा एक वृत्त ना बना दिया, तो वृत्त का कोण कितना डिग्री का बनता है बताने की जरूरत तो वैसे ना पड़ेगा, लेकिन फिर भी चलो बता देते हैं, वृत्त हमेशा तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनाता है। पंद्रहवां क्वेश्चन बड़ी सुंदर आया है, प्रथम छह अभाज्य संख्याओं का माध्य क्या होगा? प्रथम छह अभाज्य संख्या, तो प्रथम अभाज्य संख्या कौन कौन सी है? दो है, तीन है, पाँच है, सात है, ग्यारह है, तो कई गो बोले है? छः गो बोले है, तेरह है। और सबको जोड़ देंगे और जितना गो है उतना से भाग लगा देंगे तो आंसर जो हमारा आएगा लटक सटक के वो हो जाएगा सी वाला, अर्थात छः। कितना हो जाएगा? छः। अब ये क्वेश्चन तो बच्चा पाने की तरह बच्चा की तरह खेल जाओ। सेक पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है? रूट टू होता है। रूट टू का स्क्वायर टू और टू में से टू गया जीरो। ना सोचना है ना सोचने पे मजबूर होना है। हाई देखो क्वेश्चन नंबर बबुआ छाप, दो संज्ञा सिक्कों को उछाला जाता है तो दो बार शीर्ष आने की प्रायिकता क्या होगी? कल का रिपीटेड क्वेश्चन है। तो इस तरह का बाबू सेट मारने से यही तो फायदा होता है, बिल्कुल लाभ होता है। आप कल आपको एग्जाम में जब मिलेगा तो इसके लिए समय तो नहीं दीजिएगा, नहीं ना दीजिएगा, बिल्कुल सही है। वन माइनस देख बाबू यहाँ पे one minus sine square A बराबर क्या होता है? तो वो होता है कॉस एक स्क्वायर थीटा, कॉस बटा कॉस क्या होता है वन, और इसका आंसर हो जाएगा टू। थोड़ा सा दिमाग लगाना, ज़्यादा नहीं लगाना है। दो पासे को एक साथ उछालने की संख्या एक ही संख्या आने की प्रायिकता क्या होती है? दो स, दो पासे को एक साथ उछालेंगे तो दोनों पर एक ही संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी? मतलब दो आया तो दो, तीन आया तो तीन, चार आया तो चार। इसकी प्रायिकता बता देना है, आंख बंद के मारिएगा, बिल्कुल सही है, एक बटा छः हो जाएगा, अर्थात सी। थीटा बराबर नब्बे डिग्री तो sine theta minus cos theta बराबर क्या होता है? आई देखो साइन नब्बे डिग्री का मान और कॉस नब्बे डिग्री का मान क्या होता है? वन माइनस वन क्या होता है? वन माइनस जीरो क्या होता है? आप ही बता दीजिए कि हमको बताना पड़ेगा। इतना चालाक तो आप हो चुके हैं, बिल्कुल सही है, वन माइनस जीरो वन होता है। और त्रिज्याखंड का किसको मालूम है? त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल अगर देखो पी कोण पर बना रहे हैं, मतलब थीटा बराबर पी, आर तो अपने जगह पे है, तो त्रिज्याखंड क्या होगा? थीटा का काम पी कर रहा है, तो पी बटा तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर कौन सा है ऑप्शन? हाँ जी कौन है? तो ऑप्शन नंबर बी को देखिए, किसी और को देखने की जरूरत ना पड़ेगी। त्रिभुज में दो कोणों का योग तीसरे कोण के बराबर है, दो कोणों का योग तीसरे कोण के बराबर है। यदि दोनों कोणों का अंतर पचास है तो त्रिभुज का कोण क्या होगा? दो कोणों का योग एक तीसरे कोण के बराबर है और अंतर पचास है। सोचना नहीं है, बस थोड़ा सा ठोकना है इसको, वो होगा बीस सत्तर नब्बे, समझ रहे हैं ना? बीस को सत्तर को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा? नब्बे, और दोनों का अंतर देख लो ना, बीस सत्तर का अंतर पचास है ना है, यही तो है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है।
वो भी है कहाँ। चलिए तेईसवां क्वेश्चन दिए गए ये त्रिभुज और ये दोनों आपस में क्या है, समलंब है। बाबू इस पे तो बना चुके हैं ना, इसका बटा इसका, इसका बटा इसका, कोना कोनी काट देंगे, इसका कटिंग इसके साथ और इसका कटिंग इसके साथ करेंगे तो हमारा फाइनल आंसर जो आएगा कूद के आ जाएगा वो 2.4 हो जाएगा, समझे। आइए क्वेश्चन नंबर 24 हमारे सामने ये रहेगा चार ऑप्शन के साथ। यदि ओ केंद्र वाले वृत्त टी ए और टी बी स्पर्श है तो किस तरह से, अगर एक कोण 70 डिग्री है तो दूसरा कोण कितना होगा। दिमाग है तो लगाइए, ना हो तो कोई बात नहीं, बी ए को लगाइए, क्योंकि 180 में से 70 घटाएंगे कितना बचेगा, 110 है ना बचेगा, ये भी सोचने वाली बात है। किसी वृत्त का व्यास दोनों सिरों पर खींचे स्पर्श रेखा को हमेशा किस नाम से जाना जाता है, बताइएगा कि हम बताएं, आप ही बता दीजिए, बिल्कुल सही है, उसको समानांतर रेखाएं कहते हैं। एल एम समानांतर है तो ए का मान बाबू रे, ये भी देखो झुंझुना टाइप क्वेश्चन है, वैसे चलो पूरा देख लो, झुंझुना टाइप क्वेश्चन है तो झुंझुना दिए होंगे वैसे आप अब तक, तो बिल्कुल सही है, उसका आंसर कितना हो जाएगा, 20 डिग्री हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे सामने सत्ताईसवां, छः सी एम त्रिज्या वाले केंद्र अगर 10 सी एम के दूरी पर बिंदु पर स्थित है तो खींची गई स्पर्श, अरे 10 के स्क्वायर छः और छः का स्क्वायर कितना होता है 36, में से घटाएंगे 64, मार दीजिए बी 8। हाई देखो 37, दोनों का योग जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा आप ही बता दीजिए, 90 होगा ना, तो एक को चेंज कर देंगे तो दूसरा आंसर हमारा क्या निकलेगा। यहो बात पूछने वाला अब रह गया है, डी ना बाबू, ये तो कट के वन ना हो जाएगा तो दो बचेगा। अब ये क्वेश्चन मजाक, जस्ट मजाक आपके साथ हुआ है। दी गई आकृति में अगर एस स्पर्श करता है पी आर और पी आर बराबर कितना 4.5, तो पी क्यू कितना है, स्पर्श बिंदु निकालना है, त्रिभुज बनाने तो आपको आता ही होगा, समझे। समकोण त्रिभुज वाला फार्मूला जब लगा देंगे तो आंसर जो हमारा निकल के आएगा वो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, 9 सी एम। अब क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे सामने तीस, निम्नलिखित में से कौन सा सेक 60 डिग्री के बराबर है। सेक 60 डिग्री के बराबर क्या होता है, कॉसेक 60 डिग्री होता है, नहीं रे 30 डिग्री, कॉसेक 30 डिग्री होता है, क्योंकि साइन का बेटा साइन का साढ़ू कोण सेक और सेक साइन, बिल्कुल सही है, ये वाला ऑप्शन ही सही होगा। द्विघात समीकरण अगर ये दिए तो इसका विभक्तर क्या होगा, विभक्तर मतलब वही शून्यकों का गुणनफल क्या होगा, तो इतना सोचना नहीं है, बस ठोकना है। वो भी कौन सा ऑप्शन, ए को ठोकना है, यहाँ पे कौन सा होगा, सॉरी गलती से मिस्टेक होगी, यहाँ पे 25 होगा। आप चलिए समानांतर श्रेणी में ए है और डी है, एन पदों का योगफल पूछा है, तो ये तो किस कितना दिन से आप लोग पीएचडी कर रहे हैं, वो एन बटा two two A N minus one into D, B दिख रहा है, सही है। द्विघात सूत्र बताओ, द्विघात सूत्र कौन सा इसमें सही है, हमको तो ये वाला लग रहा है, आपको कौन सा लग रहा है, यही, चलो ठीक है। एक्स का मान पूछा है, डी का मान ना पूछा है। चलिए समानांतर श्रेणी यह है तेरे को सातवां पद पूछा है, तो सातवां पद एन के जगह पे 7 रख दो, ज़्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना है और ठोक करके निकाल देना है। सातवां पद एन बराबर दिया है तो एन बराबर क्या लिखना है, 7 लिखना है, तो सात पचे के कितना होता है 35, 35 में से 9 जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन बन जाएगा, आप बताइएगा कि हम बताएं, आप ही बता दीजिए ना, तेज हो चुके हैं तो बिल्कुल सही है। 35 में से 9 जाएगा, माइनस का 36 बचेगा।
अरे तेरी के, ये देखो फार्मूला है cosec square theta minus one बराबर क्या होता है, किसमें चेंज होता है, कितना होता है, बताइएगा कि हम बताएं, आप ही बता दीजिए। बिल्कुल सही है, बी होगा, वो क्या होगा, बी कॉट स्क्वायर थीटा, समझे ना, चेंज होता है। सेक नाइन्टी माइनस थीटा किसमें, कॉसेक में ना चेंज होता है, समझे कि नहीं। नाइन्टी माइनस थीटा किसमें चेंज होता है, कॉसेक में, साढ़ू है इसका। बिंदु ये दोनों भुज का भुज क्या होगा, अरे भुज क्या होगा बता दीजिए। भुज एक्स होता है और क्या वाई वाला कल है ना मिला था, इसको भुज कहते हैं। वही कल हम याद दिलाने का प्रयास कर रहे थे कि इसको एक्चुअली बोलते क्या है, तो भुज इसका बारह होगा और कोटि इसका अठारह होगा, समझे। तो भुज कौन एक्स होता है और कोटि कौन होता है अठारह, ध्यान में रखिएगा। कल थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, नहीं बता पाए थे। पचास और चालीस का योग कितना होता है नब्बे, तो दोनों को एक में से एक को तो चेंज करिए देंगे ना, तो इसका मान कितना निकाल लीजिएगा बता दीजिए आप ही। बिल्कुल सही है, इसका मान कितना निकाल लेंगे, टू टेन पचास हो जाएगा। ये दूरी सूत्र आ चुका है आपके सामने कूदता हुआ। बिंदुए जो दिया है चार छः और माइनस चार दोनों की अवस्थित किसमें होगा, दोनों किसमें अवस्थित होगा बता दीजिएगा जरा। एक है फर्स्ट क्वाड्रेंट में और दूसरा है तीसरे क्वाड्रेंट में, तो किस पे अवस्थित होगा, तो आप ही को ना दिमाग लगाना है, इतना तो दिमाग है ही है। एक अक्ष के दोनों ओर होगा, होगा ना, ऐसे कोण ना बनेगा, ये फर्स्ट और ये थर्ड, तो एक से वाई अक्ष पे ये बिल्कुल कोना कोनी काटेगा, क्योंकि ऐसे क्या होता है एक्स और ये क्या होता है वाई, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में और ये थर्ड क्वाड्रेंट में, तो ये कहाँ पे कट रहा है, यहाँ पे ओरिजिन पे कट रहा है। हाँ जी, तो अब क्वेश्चन नंबर चालीस आ गया है, cos A into tan A बराबर क्या होता है, cos A into tan A बराबर क्या होता है प्यारो, बिल्कुल सही है, बी होता है, अर्थात साइन ए होता है। फार्मूला है, रटना है, वैसे भी वो एलेवेंथ का फार्मूला है, बोले ना कि बीस को आपको छाटना है तो छाट लेना, जो आपको नहीं आता वो छोड़ देना। चलिए चालीस पैंतालीस का मसई तो ओह एच सी एफ समझे, एच सी एफ बता दीजिए कि पैंतालीस और साठ को वो बड़ी से बड़ी संख्या कौन है जो दोनों को काट देगा। पैंतालीस और साठ को किसमें औकात है, पैंतालीस साठ को नहीं काट पाएगा, तीन दोनों को काटेगा, एक का कोई मतलब नहीं बनता है, और पंद्रह के बारे में सोच नहीं सकते, तो ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही होगा, तीन होगा, पंद्रह भी होगा, बिल्कुल सही है, लेकिन ऑप्शन पहले देखेंगे कि कौन सा है, आ, कौन सा है, तो पहले तो हमारा तीन है, बाद में हमारा डी है, तो ये तीन और ये जो है ना पंद्रह दोनों काट रहा है, लेकिन बड़ी से बड़ी संख्या है, तो ये दोनों में बड़ा कौन है, डी है, सही है, डी को ही मारिएगा, बिल्कुल सही है। इसका घात कितना होगा, अरे घात बताओ ना बाबू कितना है, दो है ना, हमको तो दो ही दिख रहा है, सात आ गया आ गया आ गया, जिसकी मुझे था इंतजार वो घड़ी आ गई आ गई। ये दशमलव के बाद देखो, दशमलव के बाद क्या है, एगो संख्या और एक एक ऊपर एक रिंग लिया है, तो एगो संख्या होगा तो एक के बट्टा में एक क्या होगा नौ, दो होता तो दो गो जो भी संख्या होता दो गो नौ, तीन गो होगा, तीन गो नौ, रिड्यूस होने वाला तो काटो, नहीं काटने वाला तो मत काटो। और ऑप्शन नंबर हमको तो ये वाला सही लग रहा है, आपको बताइएगा कौन सही लग रहा है। ये देखो आ गया घात तीन है एफ वन का मान, मतलब ये देखो इसको मान रख करके हम आपको सॉल्व करके दिखा रहे हैं क्या बोल रहा है। एक्स की जगह पे आपको वन रखना है तो वन का क्यूब वन होता है और पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पाँच होता है, वन का स्क्वायर तो कुछ बिगड़ेगा नहीं ना, प्लस का दो और प्लस का दो, ये दो दो हो गया, दो दो चार गो और ये गो पाँच गो, पाँच गो माइनस पाँच गो जीरो गो, ऑप्शन नंबर ए सही होता है। देखिए मोहे मोहे सॉल्व है। देखो पाई बाई थ्री क्या है, यह सवाल पूछने वाला है, मजाक किया आपके साथ, किया कि ना किया है बताइए, मजाक किया है ना, निहायती मजाक किया, अपरिमेय संख्या है, खंदाने के साथ पाई तो अपरिमेय है। भाई देखो शून्यकों का योग पूछा है, शून्यकों का अल्फा प्लस बीटा का योग बता दीजिएगा क्या हो जाएगा, वो आपको बता देना। क्या होता है अल्फा प्लस बीटा बराबर शून्यकों का योग, वैसे दिख भी रहा है, नजरिया जरा आपका खराब हो गया होगा तो कोई बात नहीं, इलाज कराइएगा तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं है। आपको दिख भी रहा है तो दिख रहा है तो दिखा भी दीजिए और सही हो जाएगा, उसका माइनस तीन हो जाएगा, और ये प्लस में है तो माइनस में ना हो जाएगा क्योंकि माइनस बी बटा ए होता है, समझें। योग बोलेगा तो ये वाला देखिएगा और गुणनफल बोलेगा तो ये दोनों का गुणा कर लीजिएगा और वो सी बटा ए हो, सॉरी हाँ सी बटा ए होता है। ध्यान दीजिए, समझे ना का प्रयास कीजिए। आ जाओ रे पगला, हाई देखो पगला बिहारी आ गया सब पे भारी। हाई देखो किसी भी संख्या का पावर में अगर जीरो होता है तो उसका मान हमेशा हमेशा एक होता है, ना भूलना है ना भुलाना है। अब इससे जब गुणा कराएंगे तो वाई से वाई खत्म हो जाएगा, एगो एगो बचेगा, अब ये क्या बचेगा वाई प्लस थ्री बचेगा। तो इसका मान बता देना है कि कौन सा होगा जो कि आंसर हमारा सही और करेक्ट बनाएगा। चलिए वैसे याद दिला देते हैं कि इसका आंसर हमारा कौन हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा, समझे, क्योंकि ये वाई के गुणा इसके भी साथ भी तो कराएंगे ना पगला, अरे इसके साथ होगा तो इसके साथ भी ये बाहर है, ब्रैकेट के साथ ना कर रहा है तो डी वाला ऑप्शन ना बनेगा। ये देखो समीकरण वन समीकरण दो निकाल करके समीकरण एक समीकरण दो ये है, एक्स वाई का मान निकलना है। पीएचडी किए हो कि नहीं किए हो, प्रतिस्थापन विलोपन वज्र, कौन सा विधि आपको ज़्यादा उपयुक्त लगे वो वाला विधि लगा लेना, आंसर करेक्ट करना, समझे। तो ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। चलिए लास्ट में आपको बताएंगे सब्जेक्टिव में हम आपसे वादा किए थे कि सब्जेक्टिव हम क्वेश्चन लेकर के आएंगे, लेकिन ना लेके आने के पीछे ऐसा कोई भी क्वेश्चन हमको पूरा मॉडल सेट में नहीं दिखा जो आप नहीं बना सकते। सभी क्वेश्चन मुझे ऐसा ही दिखा है जो आप बिल्कुल आसानी से ईजिली कर पाओगे, समझे। तो बिल्कुल हमें वैसा ही दिखा है, हालांकि हम आपको कुछ टेक्निक बताने वाले हैं सब्जेक्टिव के लिए, अंत तक बिल्कुल लगे रहिएगा। लास्ट में हम बताएंगे कि सब्जेक्टिव के साथ क्या करना। बस ये बात ध्यान में रखिएगा कि ये एक्स और वाई का मान आप कैसे निकाले, प्रतिस्थापन विलोपन सब में निकाले हैं। ये है समानांतर श्रेणी का सर्वांतर ज्ञात करना बाबू, A two minus A one सदाबहार फार्मूला है, ना भूलना है ना भुलाना है। जब इसका फाइनल आंसर आपको हाथ लगेगा तो वो कौन लगेगा, सी वाला ऑप्शन हो जाएगा वन बाई टू।
ये भी देख लो, इक्यावनवा क्वेश्चन भी बड़ी सुंदर है। बीस सॉरी पच्चीस, बीस और पंद्रह में कौन सा पद ऋणात्मक होगा? माइनस में आ रहा है ना, माइनस में तो एक दो तीन दो तो यहाँ पे दिख रहा है। चौथा पद क्या हो जाएगा? दसवां, पांचवा पद क्या हो जाएगा? अब इसके बाद जो जाएगा वो माइनस से ना जाएगा, तो वैसे एन का मान निकलना है तो मुँहे मुँह बनाइए, मुँहे मुँह बना सकते, छोटा सा सवाल है। इसके बाद चौथा पद में क्या आएगा? दसवां, तीन गो पद दिख रहा है, चौथा पद में दसवां, पांचवा पद में छठा, और सातवां पद में, सातवां पद में क्या हो जाएगा? जीरो। उसके बाद आठवां पद में क्या हो जाएगा? माइनस, तो वो कौन सा हो जाएगा? मुँहे मुँह करिएगा तो आठवां हो जाएगा। चलो समानांतर श्रेणी में नहीं है, बस जांच करना है। जांच करने में तो आपको पीएचडी हो चुका है, पीएचडी हो चुका है कि नहीं हो चुका है? ए टू माइनस ए वन वाला फार्मूला लगाना है बस, ज़्यादा नहीं, दो गो पदों की जांच करना होता है, ज़्यादा कुछ काम नहीं करना होता है। तो बिल्कुल सौ वाला ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा यहाँ पे प्यारो। अब चलो ये क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे सामने तिरपन। एक्स अक्ष के बिंदु अगर ये दोनों दिया है तो इसकी दूरी क्या होगा? अरे एक्स अक्ष के समानांतर एक्स अक्ष बिंदु दिया है तो एक्स को जीरो जीरो ले लो, एगो को जीरो जीरो ले लो, पी क्यू बिंदु दूरी निकालना है तो दूरी सूत्र वाला फार्मूला हम लोग पीएचडी कर चुके हैं, इसमें जानकारी हम लोग को अवेलेबल है। फाइनल आंसर जो बनेगा वो छः इकाई बनेगा। ये क्वेश्चन भी बन चुका है। ये दो बिंदु दिया है, पाद इसका पूछा है कि कौन सा होगा। अरे पॉइंट में कुछ में कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि दोनों पॉजिटिव है तो ये में ना जाएगा, पॉजिटिव है, ये ध्यान दे दीजिएगा। बिंदु ये है, बिंदु बी है, मिलाने वाली रेखाखंड का मध्य है। देखो ये बिंदु है, ए बिंदु दिया है, बी बिंदु दिया है, पी पॉइंट यहाँ से पूछा है तो ए पी बराबर बी पी दोनों का कर देंगे वर्ग तो निकल जाएगा, कहानी समाप्त। समझे? इस फॉर्मेट का प्रयोग करते हुए पचपन क्वेश्चन, पचपनवा नंबर क्वेश्चन का आंसर जो हमारा फाइनली बनेगा वो चलिए आपको हम आंसर क्लियर कर देते हैं ताकि सस्पेंस ना रहे। दो और एक आएगा। चलिए छप्पनवा क्वेश्चन, मूल बिंदु पी से ये और दोनों दिया है तो दूरी पूछा है, अरे दूरी पूछा है, माइनस माइनस प्लस होता है कि नहीं होता है? होता है। तो बताइए कि कौन सा आंसर होगा सही जवाब? बिल्कुल सही है, ये वाला सही हो जाएगा क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है। ये देखो एक बिंदु, दो बिंदु और तीन बिंदु, तो के का मान पूछना है, दूरी सूत्र एक बटा दो और X two X one X one, समझे ना, Y X one X two X three Y one Y two Y three वाला फॉर्मेट पे जब इसको बनाएंगे आंसर क्या हो जाएगा बिल्कुल बता दीजिएगा। चलिए हम आपको हम ऑप्शन क्लियर कर देते हैं ताकि सस्पेंस आपके अंदर ना रहे। वो होगा माइनस का तिरसठ। चलिए यदि दो समरूप का त्रिभुजा का क्षेत्रफल है, देखो पाँच पच्चीस पच्चीस आठ अठाईस चौंसठ, ऑप्शन नंबर सी, बिना पूछे ठोक देना है, इतना सोचे और ठोक दिए, ज़्यादा समय नहीं देंगे ना इसमें, इसी ये ज़्यादा सवाल समय देने लायक सवाल ही नहीं है, कम समय में ज़्यादा ठोकिए। हाई देखो ये भी मजाक किया है, जस्ट एक त्रिभुज है ए बी और ये सी, तो त्रिभुज का परिमाप क्या होगा? त्रिभुज का परिमाप क्या होगा? तो भुजाओं का योग होता है, भुजाओं का योग होता है ना, तो सबका योग ही करना है, ज़्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना है और ठोक के बाहर निकालना है। इसका सी वाला ऑप्शन हो जाएगा चौबीस, समझे?
आठ छः अड़तालीस होता है, देखो आठ छः अड़तालीस होता है, दोनों यही दोनों नंबर है, आठ छः अड़तालीस होता है और जो भी इधर आएगा तो यही आएगा, तो अड़तालीस के बटा में करेंगे तो चौबीस ना आएगा। ऑप्शन नंबर सी तो ऐसे भी दिख रहा है, भरवाली बनता है ना सवाल। है देखो त्रिभुज चूंकि मजाक करने आया है सवाल, ए बी सी है तो B square minus four A C कब होता है, नब्बे समकोण पे ना होता है, तो मजाक करने बोले थे कि मजाक कर रहा है। देखो ये भी क्वेश्चन जस्ट एक मजाक करना था। ये कौन है, समबाहु त्रिभुज बना रहा है, तीनों का कोण कितना होगा, साठ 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 साठ, ये नब्बे का होता है। कितना होता है, नब्बे का होता है। हमसे क्या पूछा है, ए बी सी का मान बताइए, ए बी सी ये वाला कोण पूछा है तो ये वाला नब्बे होता है, तो ये वाला कितना होगा, पैंतालीस, पैंतालीस नब्बे। बी वाला कल रिपीटेड क्वेश्चन था। अब ये चूंकि मजाक किया है, डी वृत्त डी एक वृत्त का व्यास है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा, अगर डी वृत्त व्यास का क्षेत्रफल है तो क्या होगा, पाई आर स्क्वायर तो होता है, तो आर स्क्वायर होता है तो डी में पूछा है, तो व्यास के रिगार्ड में जब आप करते हैं इसका क्षेत्रफल का आंसर, तो आंसर जो होता है बिल्कुल सही है, पाई डी स्क्वायर बटा फोर हो जाता है, क्योंकि टू होता है बटा में और टू पहले से भी होता है, वही वाला तो लफड़ा है और कुछ ना है। क्या रखा इस दुनिया में, आग लगा दो सीने में तब मजा है जीने में। चलो ए बी सी डी और एफ क्रमशः भुजा ए बी और बी सी पर इस प्रकार है कि डी समानांतर है बी, और ये देखो एक बटा दो दिया है, ए सी का मान सत्ताईस दिया तो ई सी भाई देखिए ये वाला त्रिभुज, ये बीच वाला बिंदु है एक दो तीन चार, समझे, कोना कोने इसका गुणा इसके साथ, इसका गुणा इसके साथ, कोना कोने जब फरियाएंगे फाइनल आंसर के रूप में आपके हाथ लगेगा वो बी वाला हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा अठारह सी एम। गोला का आयतन किसको मालूम, <clears throat> गोले का आयतन कितना होता है मालूम है तो आंसर बताओ चार ऑप्शन में। फार्मूला है, इसमें कोई ट्रिक थोड़े है, फार्मूला याद है तो आंसर करिएगा, नहीं याद है तो कोई बात नहीं है। Four by three pi r cube रट लीजिए, नहीं याद है तो फार्मूलो रटा मार के जाना बाबू, इस पर तो पूरा महाभारत हम बना रखे हैं, जाइए एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जिसमें हम वीडियो ना बनाए हों। दो खंबे तेरह और सात सी एम वाले समतल जमीन के ऊर्ध्वाधर खड़े हैं, उनके पाँच बिंदु से आठ सी एम की दूरी सिरे के बीच वाली। बाबू रे ज़्यादा दिमाग मत लगा, ज़्यादा दिमाग मत लगा, दोनों का स्क्वायर करके माइनस कर दे, कहानी समाप्त हो जाएगा। और आंसर जो हमारा बनेगा वो आप ही के पक्ष में बनेगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, दस सी एम, समझे। ये देखो मधिका एम वाई और ये जेड के बीच के संबंध पूछा है, हद तेरी के पूछा भी तो क्या पूछा, वही कुछ देर पहले ये ना बोला था क्या मजा है जीने में जब तक आग ना लगी हो सीने में, तो ऑप्शन नंबर ए है हमारे पसीने में। हर तरीके मिलान चिन्ह, देखो आठवां का सवाल एक डाल दिया है। वैसे हम आपको बता चुके बीस क्वेश्चन को बाबू छांट देना बिल्कुल सही है। ये आठवां क्लास का सवाल पूछा है, ये हाई फाई लेवल का नहीं है, छोटा सा सवाल है। आठवां भी बेशक आप पढ़े हुए हैं, समझदारी के साथ पढ़े हुए हैं, तो समझदारी के साथ अगर इसका आंसर कर लिए तो ठीक, ना किए तो हो ठीक। तो ऑप्शन जो हो जाएगा बी हो जाएगा, क्योंकि देखो इसमें चार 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 दिख रहा है चार सोलह मिलान चिन्ह वाला दिखाना है, तो चार गो ये है, एगो कोना कोनी है तो पाँच गो है, पाँच तीन के पंद्रह, और इसमें एगो ज़्यादा है तो सोलह, इसमें देखो ना छः गो है, समझे। तो पाँच दूना दस और छः सोलह, बस यही तो ढूंढना है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। हाई देखो जीरो थीटा जीरो जो है, थीटा जो है जीरो और नब्बे के बीच में है, तो साइन थीटा वाई और कॉस थीटा का मान हमेशा हमेशा क्या होगा, बिल्कुल सही है। ये भी आप बना सकते हैं, दसवीं क्लास का ही चीज़ है, लेकिन फिर भी जब दिमाग ना अटे तो इसे सवाल को छोड़ के आप निकल जाइएगा तो आपको कोई पागल और मूर्ख नहीं समझेगा, क्योंकि बाद में तो आपका आंसर ना देखा जाएगा। वैसे रट्टा मार सकते तो मार लीजिएगा, वन माइनस वाई स्क्वायर होता है, लेकिन जो हमको नहीं आता, हमको बीस क्वेश्चन तो छाटना है ना हर हाल में, बीस क्वेश्चन छाटना कि हमको नहीं आता है, दस क्वेश्चन हमको छाटना कन्फ्यूजन में, और दस क्वेश्चन हमको किस हाल में छाटना है ये भी आपको बेहतर मालूम है। किसी कथन का ये दो समकोणीय त्रिभुजों की संगत भुजाओं का अनुपात सदैव क्या रहता है, बच्चा की तरह मारिएगा फिर भी बच्चा की तरह पास हो जाइएगा। और सही आंसर के लिए सही क्वेश्चन किया गया है बी नंबर को थेल्स परिमेय ये कहा गया है। बबुआ छाप सवाल में क्या जवाब आपका आएगा जरा देख लेते हैं कि एक वृत्त की परिधि अगर 132 है तो इसकी त्रिज्या क्या होती है। बाबू वृत्त की परिधि अगर बात करें तो टू पाई आर होता है, बराबर में कितना दिया है 132 दिया है। दिमाग नहीं लगाएंगे, है भी नहीं। पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान हमें चाहिए बराबर में 132, जो गुणा करता है वो भाग करेगा, ये जाकर के इसके साथ गुणा करेगा और ये दोनों भाग करेगा, समझे। तब बीस छक बीसा सौ, छः बार में इसको लपेट दिए, आ तीन दूना कितना होता है छः, आ तीन दूना छः, छः छः बार मैंने गया था, हाँ छः बार में, तो ये कितना हो गया तीन दूना छः और सात तिया के कितना होता है इक्कीस, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है। मुँहे मुँह बन गया सवाल, समझे। तो कुल मिलाकर के ध्यान दीजिएगा जरा, तो ही पास होइएगा, नहीं तो फेल होने से किसका बाप रोक सकता है। चलो ये घनाभ दिया है, लंबाई चौड़ाई क्रमशः ये सब दिया है, घनाभ है बाबू, तो इसका क्या पूछा है, इसका विकर्ण पूछा है। घनाभ का विकर्ण तो आपको मालूम है, मालूम है तो बस उसी फार्मूला पे इसको चिपकाइएगा, एल बी एच ना होता है, बिल्कुल सही है, आप बना सकते हैं, आयतने पे बनाएंगे, बिल्कुल सही है। तो वो जो बनेगा सल्भ होगा वो दस रूट तीन हो जाएगा। चलिए ये किसी घटना की प्रायिकता पी है तो इसकी पूरक घटना संभावनाएं क्या हो सकती है, घटना पी ई है तो घटना की संभावना क्या हो सकती है, दोहराया हुआ क्वेश्चन है, वन माइनस पी होगा। भाई देखो परिसर और प्रांगण पूछा है, हर तेरी के क्वेश्चन के रूप में मजाक, वैसे वही ये भी ट्वेल्व का सवाल है, आपसे पूछा है ये अलग बात है, लेकिन है ट्वेल्व का, समझे। आपसे पूछ दिया है टेंथ में, ये आपका दुर्भाग्य कही जाएगी, लेकिन हम तो बीस क्वेश्चन आपको छाटने के लिए बताएं, तो अभी तक एगो आठवां का मिला, एगो ट्वेल्व का मिला, दुई गो छाटने वाला मिला, जो आपको एक एगो और मिला था, तीन गो मिला था, हम आपको बीस गो छाटने की बात कर दिए हैं। पचास दुगुना क्वेश्चन मायने न रखता है, वही आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। और सही जवाब इसका जो आएगा वैसे हम बता देते हैं, इसका कितना हो जाएगा उनहत्तर, कितना हो जाएगा परिसर इसका कितना हो जाएगा उनहत्तर, सबका योग और बटा में वही सबका योग और बट्टा में गिन लो, एक दो तीन चार पाँच जयगो है ना, वही से भाग। चलिए, यदि किसी घन का प्रत्येक किनारा एल इकाई हो तो उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्र, घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, सिक्स इंटू भुजा स्क्वायर। देखिए ना बी वाला ऑप्शन को हमको ज़्यादा मत दिखाइए, आप ही देखिए, बी स्क्वायर सही है। बहुलक पूछा है, ठोक दिया ना आंसर इसका, ठोक दिए हैं, किसको ठोके हैं, सबसे ज़्यादा कौन रिपीटेड दिख रहा है आपको बता दीजिए। अरे चलिए, हाँ हाँ सही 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 जा रहा है, सही जा रहे हैं, अब बिल्कुल सही है, सबसे ज़्यादा नौ रिपीट हुआ है। निम्नलिखित में से कहते हैं ये तरीका, ये का सवाल पूछ दिया, मजाक कर दिया क्या आपसे, आपसे मजाक किया है जी। डी वाला सही है, मानक मिलन चिन्ह होता है। निश्चित घटना की प्रायिकता क्या हो सकती है, निश्चित घटना की प्रायिकता क्या हो सकता है, प्रायिकता क्या होती है, तो निश्चित घटना की प्रायिकता हमेशा वन होता है, नहीं कि माइनस। यदि किसी शंकु की त्रिज्या चौदह है, तिर्यक ऊंचाई पंद्रह है, तो शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल पाई आर एल क्या होता है, पाई आर एल, समझे। तो पाई का मान जब तक ना बोला जाए तब तक बाईस बटा सात, आर का मान आपका अवेलेबल है चौदह और एल आपका दिया है पंद्रह, सात दूना चौदह, बाईस दूना चौवालीस, पंद्रहवा जितना होगा गुणा करने आता है कर लीजिएगा, आंसर बता दीजिएगा क्या होगा। ए को लॉक करेंगे ना, बिल्कुल सही है, बारह सौ छिहत्तर होगा। अब आ गया क्वेश्चन नंबर बड़ी सुरीले अंदाज में हमारे सामने सेवेंटी नाइन ये रहेगा। दो वृत्त की परिधि का अनुपात तीन अनुपात चार है तो उनके क्षेत्रफलों का तीन तिया का नौ, चार चौका सोलह, तीन तिया का नौ, चार चौका सोलह, ऑप्शन नंबर डी जिंदाबाद होगा। अस्सीवा क्वेश्चन को देख लो जरा, बड़ी सुंदर और खूबसूरत अंदाज में दिया हुआ है कि आकृति ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, A B A C B की क्या माप होगी जरा बताइएगा। ए बी सी पचपन डिग्री वैसे यहाँ पे दिखाया भी है, ए सी बी, ए सी बी ये वाला कोण, ये वाला कोण हमें बता देना है कि कितना डिग्री होगा। एकांतर कोण वाला तो आपको मालूम है, पहाड़ा तो पढ़े हैं नौवा क्लास में, वैसे आप पीएचडी कर चुके हैं, तब बिल्कुल सही है पचपन डिग्री ही होगा, समझे। हाय देखो, उफ क्या मजा क्वेश्चन, कल कुछ और दिया था आज कुछ और। दो का अभाज्य गुणनखंड एक सौ चौवालीस बाबू ऐसे लिख देना, ऐसे ब्रेक करना, देखना इसमें दो का एगो आ रहा है, इसका घात जयगो होगा वही को मार दे सकते हो कि नहीं मार सकते हो, तो इसका आंसर जो बनेगा ना वो बिना किसी रुकावट के सी वाला बन जाएगा, अर्थात चार, दो का घात कितना मिलेगा चार।
अपरिमेय संख्या ढूंढना है, ढूंढ के बताओ। अपरिमेय संख्या ढूंढ के बताओ। अरे पगला बिहारी, ये देखना अभाज्य संख्या रूट टोपी पहन ले तो यही ना होगा, क्योंकि इसका मतलब दस, इसका मतलब दो, इसका मतलब चार गो और पाँच गो नौ गो, तो समझे ना यही होगा। निम्नलिखित में से अभाज्य संख्या कौन है? पगला भी इसका सही जवाब बताएगा। कौन सा ऐसा संख्या जिसके कोई गुणनखंड नहीं है? तो इकतालीस तो हमको दिख रहा है, आपको कजी सही बोले ला है ना। अभाज्य संख्या कौन है? दो संख्याओं का लगातार मसा क्या होती है? दो संख्याओं का लगातार मसा उसका गुणनखंड होता है। क्या होता है? तो उसका गुणनखंड होता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी होता है। अभाज्य ना बोला है। हाय देखो ये परिमेय बताना है प्यारो, क्या बताना हमें? परिमेय बता देना है। एक जीरो से एक जीरो, दस पच्चीस पचास नहीं कटेगा, ये भी बराबर है, ये भी नहीं कटेगा। ये देखो एक सौ चौवालीस आया, क्या लिख सकते हैं? एक बटा बारह नहीं लिख सकते हैं, तो यही ना परिमेय संख्या। तो ऑप्शन नंबर ए जिंदाबाद। स्वाहा। आ गया सवाल नंबर हमारे सामने छियासी। किसी पूर्ण पी के लिए प्रत्येक संपूर्ण, उफ क्या मजाक कैले है, तो आप क्या बतैले हैं? आपने बताया टूपी ना, सही है। निम्नलिखित में से दशमलव प्रसार अशांत बताना। हाँ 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 अशांत बताना है, तो दो और अतिरिक्त के अतिरिक्त कोई और होगा, तो हमको तो बी दिख रहा है, आपको कौन दिख रहा है? अंश और हर में बताए थे ना, इसको अंश और इसको हर, हर का अभाज्य गुणनखंड करेंगे और दो के अतिरिक्त कोई और आएगा वही अशांत होगा, तो ये दो और पाँच कभी नहीं आएगा, तो यही वाला ऑप्शन होगा। अब ये क्वेश्चन नंबर बड़ी सुंदर और खूबसूरत बताया है हमसे, क्या बताया है? शून्यकों का योग क्या होगा? वैसे देख लीजिए, शून्यकों का योग तो माइनस माइनस हो गया प्लस चौदह, और ये दोनों का गुणनखंड पाँच अठे चालीस, पाँच अठे कितना चालीस, सात से इसको काटेंगे, इसको काटेंगे बीस से, अब नहीं कटेगा तो ऐसा नहीं होगा। तो ऐसा जब ऑप्शन हमारे पास ना टकराए तो कौन सा होगा टकराने वाला आंसर? भरबली कर सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी जिंदाबाद हो जाएगा, आठ पचे चालीस। अब देखो क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे सामने, बड़ी सुंदर है एटी नाइन। एक अशून्य परिमेय और अपरिमेय संख्या का गुणनफल हमेशा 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 क्या होता है? तो हमेशा हमेशा अपरिमेय होता है। एक से स्क्वायर में हाथ तेरी के पगला बिहारी पगला बाबा से फरियाएगा, ले फरिया ले, ये ग्यारह हो गया, माइनस करता प्लस करता, बाप का दादा का माई का सब का बदला लेगा, तो इसको टोपी पहना देगा, तो ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा? दिमाग मत लगाइए, सीधे से बात बताइए। और क्वेश्चन नंबर जो आएगा बिल्कुल सही है, डी जो मिट गया है नहीं यहाँ है, रूट ग्यारह ही ना आया था, तो प्लस माइनस दोनों में ना देंगे क्योंकि घात का है, घात का है दो। चलिए समकोण त्रिभुज आ गया, ए बी बटे ए सी है तेरी के है, देखिए ए बी कौन है, ए सी कौन है, तो हमसे क्या उम्मीद कर सकता है, क्या उम्मीद कर सकता है लंब बटा आधार? बताइए क्या रेस्पेक्ट दें इसको कि आएगा ये सही, जबकि ये नहीं है वैसी, तो क्या होगा आपका आंसर सही? चलिए बता दीजिए बी नंबर को अल्फा। रेस्पेक्ट चेंज करके, रेस्पेक्ट चेंज करके बुझे कि ना बुझे। बबुआ टाइप क्वेश्चन है, संख्या नहीं दिया है कोई बात नहीं, ये और ये, ये है कर्ण और ये है लंब, तो हम क्या निकाल सकते हैं इसका विकर्ण? तो नहीं दिख रहा है, तो नहीं दिख रहा है, सेक थीटा का मान पूछेगा, पलटी मार के स्क्वायर कर देंगे, वही वाला आंसर हमारा बन जाएगा। ये वाला ऑप्शन को लेके बजाइए बाजा। उह, मजाक कर दिया क्या आपके साथ? जब भी दिया one two three dot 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 कहाँ तक जाए, जब भी इसका ब्रेक ना लग पाए तो आप इस पे देना पावर ब्रेक और मार देना एक, हमेशा हमेशा। कॉस नाइन्टी माइनस थीटा बराबर प्यारो बताओगे कि बता दें, ठोक दिए होंगे अब तक, साढ़ू ना है। ए बराबर पैंतीस तो साइन ए पैंतीस डिग्री का मान बता देना है, नाइन्टी पे चेंज होता है, बताइए क्या हो जाएगा। साइन पैंतीस इंटू कॉसेक पैंतीस बराबर क्या होता है, एक को एक से चेंज कर देंगे बाबू नाइन्टी माइनस थीटा पे तो कट के क्या हो जाएगा एक ना। अरे पगला एक को चेंज ना कर देंगे, साइन है तो वो साइन की जगह पे वन बटा कॉसेक नहीं लिख सकते हैं, तो कॉसेक कॉसेक खलास फलास, तो एक बच गया ना आंसर। अरे बुझे कि ना बुझे, तो अगला बाबा से फरियाएगा। अले थ्री थीटा बराबर नाइन्टी कॉस थीटा, क्या पूछ दिया, मजाक कर दिया आपसे। इसकी ये मजाल जो आपसे करे मजाक, सही है ना। ये रूट थ्री बटा टू होएगा, एक ये वृत्त की क्षेत्रफल कितना है एक सौ चौवन है, तो उसका परिधि है देखो पाई आर स्क्वायर बराबर में एक सौ चौवन दिया है, तो एक सौ चौवन तो यहाँ से हम आर का मान आसानी से निकलेंगे बाईस बटा सात, तब बाईस से ये तो कटेगा सात बार में कटेगा सात सत्ते उनचास, समझे, बाईस बटा सात होता है तो सात सत्ते उनचास माने आर का मान निकलेगा कितना, सात निकलेगा, तो परिधि होता है टू पाई आर, कितना होता है टू पाई आर. पाई का मान फिर से बाईस बटा सात, सात से सात खत्म, बाईस दूना चौवालीस, ऑप्शन नंबर सी खत्म। <coughs> मुहे मुही। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर बड़ी सुंदर और खूबसूरत सा अंदाज में आया है, जरा दिमाग लगाना है आपको प्यारे। यहाँ पे sec theta plus tan theta one minus sine theta बराबर फार्मूला कौन सा, मुला, और फर जब मुला हो जाए तो आंसर सी हो जाएगा, कॉस थीटा होता है। स्तंभ की लंबा रूट थ्री बाबू हमेशा साठ डिग्री, कई बार मैंने बताया है, ज़्यादा बार बताएंगे दिमाग फेल हो जाएगा। ये देखो क्वेश्चन नंबर तो मैच कर गया, आपके किताबें में लिखा था, मार देना को, मारे ना, सही है ना, यही होगा ना, इतना समय तो नहीं लीजिएगा, ये आपके बुक का क्वेश्चन है, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? आ रहा होगा। तो चलिए प्यारो, अब हम आपको कुछ देर पहले कुछ बात आपको बता रहे थे कि कौन सा टेक्नोलॉजी लगाएंगे आप सब्जेक्टिव में, क्योंकि हमको तो क्वेश्चन लेके आना था और हमने जब देखा तो हमको ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं मिला है पूरे सेट में जो आप नहीं बना सकते। सभी क्वेश्चन मिला है, वैसे बनाते तो सभी को बनाते, लेकिन ऐसा कुछ भी क्वेश्चन उसमें दिया ही नहीं, बिना दमदार दमलेस है। अच्छा, अब हम आपको टेक्निक बता रहे हैं। अच्छा, इसमें से कुछ क्वेश्चन ऐसा है जिसको आपको सॉल्व करना है, तो सॉल्व करना है तो इसमें तो एक नंबर के लिए सॉल्व करना है। वही क्वेश्चन जब आप सब्जेक्टिव में कर रहे हो तो आपको दो नंबर या तीन नंबर कितना कितना नंबर मिलेगा ही मिलेगा, तो डेफिनेटली आप वो कर सकते हो। अभी भी आपके पास टाइम है, वीडियो आपका तेरहवां चैप्टर बारहवां चैप्टर का बना हुआ है, देख लीजिए। सांख्यिकी पे भी वीडियो आपके बनाए हैं, त्रिकोणमिति में तो आपको वो त्रिभुज वाला सब मान लेते हैं कि पाँच नंबर का क्वेश्चन आपका नहीं आएगा, ठीक है। त्रिभुज में छेड़खानी मत करना, अगर ना आए छेड़खानी मत करना। हालांकि क्वेश्चन का नंबर हमारे पास दुगुना है, आप पूरा पचास में पचास कर सकते हो। हम जानते हैं कि त्रिभुज थोड़ा सा आपका लेंदी रह गया है और आपके पास अभी ऑप्शन है तेरहवां चैप्टर का सभी वीडियो देखने का अभी सही समय है। आप कितना बजे तक, दस बजे तक एटलीस्ट लगे रहिए, पढ़ते रहिए। जो भी क्वेश्चन आपको डाउटफुल संदेहास्पद है जिस चैप्टर से उसको भी एक बार देख लीजिए, उसका वीडियो अवेलेबल है। तो कुल मिलाकर के रणनीति ये करना है कि जब हम ऑब्जेक्टिव के लिए एक नंबर के लिए हल कर सकते हैं तो सब्जेक्टिव के लिए तो डेफिनेटली बना सकते हैं। प्रतिस्थापन हुआ, विलोपन हुआ, एपी में पीएचडी किए हैं, द्विघात सूत्र में कोई दिक्कत नहीं है, दूरी सूत्र में भी कोई दिक्कत नहीं है, ट्रिग्नोमेट्री में भी कोई दिक्कत नहीं है। अब ये पृष्ठीय तनाव और क्षेत्रफल में ये वीडियो अवेलेबल है। कुल मिलाकर के नब्बे नंबर तो हम मान चुके हैं कि आपका नया मैथ में आ रहा है। अब रणनीति आपको लगाना है, यही रात आखिरी है और यही रात भारी, तो हो जाओ आप मैथ पे तैयारी और कल फायर करना है, जाकर बम छोड़ के आना है एग्जाम हॉल में, ठीक है। हमारा गुड विशेष आपके साथ है, बेस्ट ऑफ लक, हमेशा फतेह करके आना, मुझ पे ताव दे के आना, क्योंकि मालूम है ना अपन चुकेगा ना इस बार साला। तो ठीक है, मिलेंगे कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय।